दोस्तो कच्छे लैसुन का सेवन हमारे सरी के लिए बहुत ही जदा बेनिफीशल होता है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको कच्छे लैसुन खाने के तीन बड़े नुकसान बताने वाले हैं यदि आप इन तीन रोग के मरीज हैं तो आपको कभी भी अपने डायटों में कच्छे लैसुन का सेवन नहीं करना चाहिए इससे आपके सरीमें कई सारी प्रावलम आ सकती है और आने वाले भाविश्र में आप कई सारे गंपीर गंपीर रोग के सिकारी हो सकते हैं तो चलिए बारी-बारी से जान लेते हैं कि कौन से वो रोग है जिन में कभी भी कच्छे लैस्वन कर शिवन नहीं करना चाहिए दोस्तों सबसे पहला रोग है ब्लड प्रेशर लो होने के सिकार तो जिन भी मरीजों को ब्लड प्रेशर लो होने के सिकार बार बार ब्लड प्रेशर लो हो जाता है उनको कभी भी अपने डायट में कच्छे लैस्वन को नहीं सामिल करना चाहिए इससे उनका ब्लड प्रेशर और भी लो हो जाता है कोई कच्छे लैसों में कुछ ऐसे सुख्षम और माइक्र नोटिशन गुण होते हैं जो कि हमारे ब्लड प्रिशर को बहुत तेजी के साथ लो करते हैं तो जो लोग ब्लड प्रिशर लो होने के मरीज हैं मोग कभी थे client Smile को ना साफल करें सारी सथमको ब्लेडिंग की सेकात हैं जो कि हमारे ब्लड को नका करते हैं एससे होता िए यह आपका अपरिशन ब्लीजिग और एंदीस होगी यानि की मात्रा Cowda बहने लगेगी साथ जो सुगर के मरीज़ें उनको कभी भी अपने डायट में कच्छे लाशन को नहीं सामिल करना चाहिए कि कोई सुगर होनी की वैसे सरीर में इंसुलिन की मात्रा कम हो जाते हैं जिससे ब्लड पतला हो जाता है यह उनका सरीर कहीं भी कट बिंट जाता है और दो सुगर के मरीचा कई चक्छे लाशन का 7 करते हैं तो बलड टेजी से बाइगा और बलड की कम होनी के सिकात नहीं की सामिल करें साथी तो सुझ को कि बिदा हुसा मूह करें इसंसे नुन को अनिद्रा का खिछ्這是 को हो सकती है और सर से ziemlich कई सारी प्राब्लम आ सकते हैं तो दोस्तों यह थे वो तीन बड़े रोग जिन में हमें कभी कच्छे लाशनों का सेवन नहीं करना चाहिए आई होप कि वीडियो आपको काफी अच्छे लगी होगी इती वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब बर सकते हैं हमें तब तक लिए बाबाए